तो मैं ये याद दिला रहा था कि आज जितने यहाँ पर जो वॉलेंटियर लोग जो इस सत्संग को चलाते हैं, जो लोग आकर बैठे हुए हैं, वे लोग एक व्यक्ति के प्रति आभार के कारण यहाँ आए हैं, वो व्यक्ति हैं मनिश के स्रिष्टा प्रभू इशु जिनक तो उतर भारत में अपन ईसा भी कहते हैं, हिंदी में ईशु मसी और या कुछ लोग ईसा मसी भी बोलते हैं, प्रभू ईशु आज से 2000 साल पहले संसार पधारे थे, संसार में पधारने के बाद, शुरू के 30 साल उनने मेरे आपके समान जीवन बिताया, जिसके पीछे एक का कारण था, वो कारण अक्सर हम यहां बरा धेनों में देखते रहते हैं, 30 साल के बाद जब उनका सेवा काल आया, तब प्रभू निकल पड़े, घर बार को छोड़कर सेवा करने के लिए, साड़े 3 सेवा काल में, साड़े 3 साल कुछ नहीं होता है, यो निकल जाता है, लेकिन उस साड़े 3 साल में प्रभू ने जो बाते कहीं, और जो बाते उनने कीं, उसके कारण सारे संसार का इतिहास बदल गया है, काया पलट हो गया है, जिसमें से एक बात का ध्यान हमने किया आज गाने में कि पापी मैं था आप से दूर बचा लिया मेरी कोई कुवत नहीं है दया है आपकी उस प्रभु ने संसार में जब वो थे तब बहुत सारे जो कायरी किये थे कुल साड़े तीन साल में उसमें से एक बात आज मैं आपको याब दिलाना चाहता हूँ बाइबल के उत्तरार्द में जिसको अपन नया नियम कहते हैं उसकी चौथी पुस्तक है युहना रिचित सुसमाचार या युहना के द्वारा लिखा गया शुब संदेश उसके चटे अध्याय को खोल लिजिए युहना के चटे अध्याय को यदि आपके पास यह ग्रंथ नहीं है कोई बात नहीं है मैं पूरा का पूरा आपको पड़के सुनने जा रहा हूँ तो इधर भ्यान दें तो आराम से आप सुन लेंगे कि मैं किस भाग के बारे मैं बोल रहा हूँ वहाँ हम देखते हैं दूसरे पद में एक बड़ी भीड प्रभु के पीछे हो ली क्योंकि जो अद्बुत कायरिये प्रभु बीमारों पर दिखाते थे ये लोग इन बातों को देखते थे घटना ऐसी है संसार के स्रिष्टा प्रभु ईशु जब मनिश रूप धारण करके मनिश को मुक्ती देने के लिए संसार में पधारे तो साड़े तीन साल का उनका जो सेवा काल था उस सेवा काल में प्रभु जगए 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 जाकर जो भी उनके पास आता था उसको जो जरूरत थी वो जरूरत पूरी करते थे कई अंधे प्रभु के पास आये उन्हें ने का प्रभु आखों को रोश्नी मिल जाए प्रभु ने उनमें से हर व्यक्ति को आखों की रोश्नी दी कई लंगडे आये वो बोले कि प्रभु यदि मैं चलने लगूं तो कम से कम काम धंदा कर सकोंगा दूसरे के भरो से नहीं रहना पड़ेगा प्रभु ने उनको पैर दिया ऐसे बहुत सारे लोग थे जो पूरी तरह से पैरलाइज्ड थे जो सिर्फ आखों से देख सकते थे उनके दोस्तों ने उनको प्रभु के पास ले जाकर प्रभु से बिंती की प्रभु इसके उपर हाथ की दया दृष्टी हो जाए तो इसका जीवन बच जाएगा और प्रभु ने जो भी इस तरह से प्रभु के पास लाया गया प्रभु ने उसको स्वास्त दिया उसको चंगाई दी इतना ही नहीं जब हम प्रभु के साड़े तीन साल के सेवाकाल को देखते हैं तो और भी अद्बुद बाते देखते हैं जैसे की लोग जिनकी मृत्यों हो गई थी जिसके बारे में कोई उम्मीद नहीं थी मृत्यों के बाद तो सब समाप्त हो जाता है ऐसे लोगों को भी देखकर प्रभु ने उनके पर दया दिखाई प्रभु ने कहा कि मेरे बच्चे मेरी बच्ची पुनर जीवित हो जाओ चाहे पुरिश ओस्फ्री जब प्रभु ने ये आज्ग्या दी कि मेरे बच्चे तुम पुनर जीवित हो जाओ तो वो फिर से जीवित हो गए तो प्रभु के प्रभु का सेवा काल था तो सर्फ साड़े तीन साल का लेकिन इस साड़े तीन साल में प्रभू ने जो अद्बुत कारी किये उसकी कोई सीमा नहीं थी लंडडे लूलों को हाथ पैर दिया अंधों को आखें दी बीमारों को चंगाई दी जो पूरी तरह से पैरलाइस पड़े हुए थे उनको प्रभू ने ऐसी चंगाई दी छंड भर में और ऐसा स्वास्त दिया कि वो जिस बिस्तरे पर डाल कर उसको लाए थे उस बिस्तर को लेके वो कंधे पर रखके वहाँ से चला गया इस तरह से प्रभू ने जो अद्बुद कारी किये उसके अलावा प्रभू की जो शिट्षाएं थी बेभी बड़ी अद्बुद थी प्रभू की एक शिट्षा है कि वो यह है लोग अपने दुश्मनों से बैर करते हैं जो उनसे प्रेम करते हैं, उनसे प्रेम करते हैं, मैं तुम से कहता हूँ, तुम यदी मेरे अनियाई हो, तो जो तुम से दुश्मनी रखते हैं, उनसे भी प्रेम करो, इस प्रभु के अनियाई आज सारे संसार में फैले हुए हैं, जो प्रभु ईशु के प्रेम के बारे में लोगों को बताते हैं प्रभु के जीवन की एक अद्भुद घटना मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूँ उस प्रभु के जीवन से प्रभु ने चुंकि इस तरह के बहुत सारे कारी किये तो लोग तूट पड़ते थे प्रभु को देखने के लिए ना केवल देखने के लिए बलकि प्रभु की शिच्छाएं ऐसी अद्भुद थी कि उन अद्भुद शिच्छाओं को सुनने के लिए भी लोग एक साथ एकत्रित होते थे एक दिन की बात है जब प्रभु की अद्भुद शिच्छाओं को सुनने के लिए और प्रभु के द्वारा किये गए आश्चरिय कर्मों को देखने के लिए लोग एकतरित हुए पांचवे पद में हम देखते हैं जब प्रभु ने आखे उठा कर एक बड़ी भीड को अपने पास आते देखा तो फिल्पुस उनका एक शिश्य था फिल्प इस तरह कि है प्रभु जैनरली है शहर के बाहर जहां पहाडियां होती थी ऐसे उलाकों महें जाते थे जिस्से की लोग गावों शहरों से पहाडियां वाले इलाके में जाए जिस्से की सब लोग एक जगए एकतरित होकर प्रभु को देख सकेmost प्रभू की वानी सुन सकें। पुरैने जमाने में जब गाड़ियां नहीं होती थी, जब शहरों का शोर नहीं होता था, तब यदि कोई व्यक्ति पहाडिया पे खड़े होकर संदेश दे, तो उसके आवाज बहुत दूर दूर तक जाती थी। तो इसलिए प्रभू इस समय शहर के बाहर एक पहाडिया के पास थे, और उनकी वानी सुनने के लिए गावों गावों से जब हजारों लोग एकतरित हुए, तब सवाल था, इन सब क्या होगा, घंटों से बैटकर मेरी वानी सुन रहे हैं, और अभी तो मैं उनको और कई इसलिए शिट्षा देने जा रहा हूं, इनके भोजन पानी का क्या होगा, पानी का तो यह है कि जनरली आज जिस तरह से अपन बोतल में लेकर चलते हैं, उस समय वो लोग पानी तो या तो चमड़े के मश्क में लेकर चलते थे, या जिस तरह से आजकल सादू सन्यासी लोग यह लोकी के मोटे जो सूखी लोकी है, उसको अंदर से खाली करके उसमें लेकर चलते हैं, उस सरह से पानी तो लेकर चलते थे, खाने का क्या होगा, प्रभु ने अपने शिशी से खा कि देखो, इन सब के लिए खाने का कुछ इंतिजाम करना होगा, वो हैरान हो गया वो शिशी देखे, शिशी का क्या जवाब था, सात्वे पद में हम देखते हैं, फिलिपुस ने प्रभु को उतर दिया, दो सो दीनार की रोटी भी उनके लिए पूरी नहीं होगी, दो सो दीनार ये क्या चीज है आप सोचेंगे, उस जमाने में एक हटे-कटे, हरिष्ट- लगबग आधा दीनार पैसा मिलता था, रोमी शासन जो अपने सैनिकों को जम के तन्खा देता था, उसमें एक अच्छे सैनिक को एक दिन में एक दीनार का तीन चौधाई मिलता था, क्या मतलब हुआ, मतलब ये हुआ कि एक दीनार का मतलब है एक बेक्ती के दो दिन की आमदिनी, तो फिलिपुस सर पकड़के बैट गया है कि प्रभु आप कह रहे हैं इनको खाना खिलाएं, चार सो लोगों की आमदिनी, चार सो मजदूरों की आमदिनी ये दी कलेक्ट कर लें, तब भी इतनी रोटी नहीं आ पाएगी कि उनको एक एक टुकड़ा मिल सकें, फिलिपुस ने जो कहा था उसका मतलब जरा समझ लें, मतलब ये था, प्रभु मैं और आप, घरबार, सब छोड़के सेवा के लिए निकले हैं, हमारे पास पूटी कौड़ी नहीं हैं, अब आप कह रहे हैं कि खाना किलाओ, जिसके पास पूटी कौड़ी नहीं हैं, वो च चार सो लोगों की मजदूरी के बराबर पैसे का इंदिजाम कहीं से कर ले, तो भी लोगों के एक और खाना देना मुश्किल हो जाएगा, उसने कोई अतिश्योकती नहीं कही थी, उसने कोई बड़ा चड़ा कर नहीं कहा था, क्योंकि आगे लोगों की संख्या बताई गई ही है, उससे ये बिल्कुल अनुमान हो जाता है, कि इतने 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 बड़ी भीड को खाना देना बहुत मुश्किल था, और उसको प्रभू के शिष्य ने बहुत अच्छे तरह से उसको व्यक्त किया, कहने का मतलब कि कम से कम हजार लोगों की मजदूरी एकत्रित करें, अब इनको बरपेट बोजन दे सकेंगे, जिसके पास फूटी कौडी नहीं है, गुरू शिष्य वो अब इनको क्या खिलाएंगे, ये था फिलिपुस के कहने का मतलब, लेकिन प्रभू ने जब फिलिपुस से कहा, कि इनको खाने के लिए कुछ दो, तो प्रभू इस बात क इसके भाई अंध्रियास से, अंध्रियास ने उससे कहा, यहाँ एक बच्चा है, जिसके पास जौ की पांच रोटी है, और दो मचलियां है, इससे क्या होगा, ये घटना जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये आज से 2000 साल पहले, मध्य पूरु में घटी थी, मध्य पूरु म जौ की रोटियां ले लेते थे, मचली भून कर ले लेते थे, ये उनका भोजन था, उसके साथ साथ मश्क में पानी भर लेते थे, तो ये जो हजारों लोग थे, उनके सब के बीच में ढूंडा गया कि किसी के पास कुछ है क्या, ये लोग कोई पिकनिक के लिए थोड़ी महां आये थे, जो उनके पास खान पान होता, ये लोग तो प्रभु की वानी सुनने के लिए आये थे, जल्द बाजी में आये होंगे, और इस कारण में से किसी के पास भी कुछ भी नहीं था, बस एक बालक था, जिसकी मा ने बहुत ही ख्याल के साथ, जब बेटा गया, मा क को मालूम था कि बेटा दिन बर वहां प्रभु के प्रभु की उपस्तिती में रहेगा, इस कारण मा ने उसको जो की बनी भी पांच रोटिया दे दी, मा भी मुझा लगता है सोच समझ के उन्हाने किया, बच्चा एक रोटी से ज़्यादा क्या खाएगा, बड़ी मोटी र रोटी दे दें, तो वो उसको लाद कर ले जाएगा और वो सब लोग बैठके खा लेंगे, इसलिए मा ने इतना खाना दिया, तो ये जो जितने सारे लोग थे सब में तलाशने के बाद कुल मिला के मिली, उनको प्रभु के पास क्या ख़बर पहुंची प्रभु पांच र प्रभु कि लोग मश्कों में पानी लेके जाते भी थे और वहाँ आसपास हो सकता है कोई नादी नहर भी रहा हो जहां जाके लोग पानी पी लें। प्रभु के पास पांच रोटिया ले जाईगी और प्रभु कहते हैं लोगों को बैठा दो लेकिन हाँ उन लोगों लोग को ये नहीं मालूम था कि प्रभु क्या करने जा रहे हैं लेकिन प्रभु पर विश्वास था। और यहां लिखा हुआ है कि उस जगह बहुत घास थी। इसके आधार पर मैंने कहा कि हो सकता है आसपास कोई नदी नाला भी हो पानी की वेवस्ता हो जाए। तब लोग जिन में पूरिशों की संख्या लगबग 5,000 की थी बैठ गए। इसके क्या मतलब है। प्रभु ने का बैठा दो। उस जमाने में कहीं खान पान के लिए जाते थे तो जमीन पर बैठ कर खाते थे। अभी भी हम जानते हैं गाओं में शादी व्या होता है या पार्टी होती है बाकाइदा टाट पटी बिचाई जाती है अपन टाट पटी पे बैठ के खाते हैं जहां घास बहुत है वहां टाटपटी की जरूरत नहीं है सब लोग घास पे बैठ गए कित्ते लोग थे पुरिश 5,000 थे यदि किसी धार्मिक सभा में 5,000 पुरिश हो तो टोटल संख्या कितनी होगी किसी भी धार्मिक सभा में पुरिश जादा होते हैं अस्त्रिया जादा होती है अस्त्रिया जादा होती है भक्ती की भावना उन में जादा होती है तो 5000 एदी पुरिश थे तो कम से कम 5000 तो स्त्रिया भी होंगी कुल मिला के 10,000 लोग वहां रहे सब बैठ गए फिर प्रभु ने क्या किया यहां लिखा हुआ है तब प्रभु ईश्यों ने रोटियां ली और धनिवाद करके बैठने वालों को बांट दी इसी घटना को प्रभु के अन्मी शिश्यों ने लिखा है उसमें हम देखते हैं प्रभु तोड तोड के देते गए बांट दे चले गए वैसे ही मचलियों मेंसे जितनी चाते थे बांट दिया क्या उसका परिनाम हुआ खा कर त्रूप तो हो गए पांच हजार पुरिश जिसके साथ कम से कम पाँच हजार स्त्रिया रही होंगे बच्चों की संक्या तो अपन सोच भी नहीं सकते पाँच रोटियों को लेकर प्रभू ने धनिवाद देखे तोड़ कर जब दिया तो पाँच हजार पुरिश समेट कम से कम दस हजार लोगों को उस दिन भोजन मिला क्यों इसका क्या मतलब है प्रभू ने लोगों को ये प्रदर्शित किया मैंने इस संसार की सृष्टी की है मैंने एक आग्या से जब मैंने कहा कि आकाश और पृत्वी उत्पन हो तो आकाश और पृत्वी उत्पन होगे एट्षन भर में मैं वही प्रभू हूँ जो ना केवल सृष्टी करता है बलकि पालन हार है तुम्हारा पालन करता है और चुकि मैं पालन हार हूँ तो आज मैं तुमको प्रैक्टिकल तरीके से प्रदर्शित करके दिखाना चाहता हूँ कि मैं तुम्हारा पालन कर सकता हूँ कर रहा हूँ और इसलिए उन्हें उस पाँच रोटी से हजारों लोगों को उस दिन भोजन दिया एक बार जब हम समझ जाते हैं कि स्रिष्टी करता सिर्जन हार भी है पालन हार भी है तब ये समझना हमारे लिए आसान हो जाता है कि वे प्रभू ना केवल सिर्जन हार है पालन हार है लेकिन उद्धार देने वाले मुक्ति देने वाले तारन हार भी है इस घटना के द्वारा प्रभू ने ये प्रमानित किया उस बड़ी भीड के सामने कि वे इस संसार में हमको मुक्ति तारण देने के लिए हमारे तराणी है तारण हार है मुक्ति देने के लिए पधारे हैं यहां कुछ बातें और भी दी हुई हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ बारवे पत में हम देखते हैं जब वेखा कर तरप्त हो गए तो प्रभू ने अपने चेलों से कहा बचे हुए टुकड़े बटोर लो जिससे की कुछ भी फेंका ना जाए आप कहेंगे कि खाने के बात जो जूटा बचा था वो कहे को बटोर लिया यहां दो बाते हैं यह जो बटोरा गया था यह खाने का जूटा था या नहीं यह यहां नहीं लिखा है संभाव ने इस बात किये कि रोटी तोड़के देते गए देते गए देते गए देते गए और लोगों ने उसमें से जितनी जरूरत थी वो ले लिए लेकिन बाकी जो उनको दिया नहीं जा सका उसको प्रभू ने कहा कि बटोर लो दूसरी संभावने ये भी है दे दिया खाने के बाद जो जूठा है प्रभू ने कहा कि उसको भी मत फेंको हम में से कई लोगों को लगता है कि खाने के बाद जो जूठा बचा है अब उसकी कोई उपयोगिता नहीं है प्रभू ने का नहीं नि उसको फेकना नहीं है क्यों? इसका भी मतलब बताने के बाद हम इसके आत्मिक पाट को देखेंगे संसार के जो सृष्णा है उनने संसार में किसी भी चीज की सृष्टी व्यर्थ नहीं की है प्रभु ने इस विश्व की सृष्टी इस तरह से की है कि मनुश के खाने के बाद जो जूठा बचता है जिसकी जरूरत मनुश को नहीं है उसकी जरूरत बहुत सारे प्राणियों को होती है हमारे जानवर, पालतू जानवर, जंगली जानवर, चिडिये, पक्षी, इन सब को भी तो भोजन की जरूरत है पक्षी ये देखके खाते हैं क्या कि ये खाना फ्रेश है या जूटा है जी नहीं, पक्षी को तो भूख के लिए भोजन चाहिए प्रभू इस खटना के द्वारा ये प्रदर्शित करना चाहते थे कि जिस सिर्जनहार ने पांच रोटी को बढ़ा कर पांच हजार पुरिश समेत कम से कम दस हजार लोगों को खिलाया वे प्रभू ना केवल मनिश्य बलकि संसार में जो अन्य प्राणी है उनका भी ख्याल रखते हैं इस कारेंट प्रभू नहीं चाहते कि प्रभू ने जिस चीज की सृष्टी की है वो बरबाद हो जाए इतनी सारी बाते प्रभू ने उनको वहां बताई और यहां लिखा है कि बारा टोकरी भोजन बच गया बारा टोकरी आप पूछेंगे टोकरीयां कहां से आ गई यह कोई ताज्यूब की बात नहीं है गाउं वाले खासकर मैं और आप मेरा भी जन्मे एक गाउं में हुआ था गाउं वाले जब घर से कहीं बाहर जाते हैं बहुत सारे लोगों की आदत है कि वो साथ में एक टोकरीय रख लेते हैं जाते आते में कोई काम की चीज मिल गई तो उस टोकरी में रखके वो घर लाते हैं आज शहरी लोग कहीं जाते हैं तो साथ में एक थैला ले जाते हैं इसी का एक रूप है पुरैने जमाने में अपन टोक्रियां मैं तो मेरे बच्पन में तो मुझे अभी भी याद है मैं दादा जी के साथ जब भी गाउं से बाहर निकलता था तो एक टोक्री तो साथ में लेके जाते ही थे इस तरह की बाराथ टोक्रियां भरके भोजन बचा इसका क्या रिजल चुआ देखिए चओदेवे पद में हम देखते हैं तब जो आश्चरी कर्म प्रभु ने करके दिखाया उसे देखकर लोग कहने लगे वह भविश्य वक्ता जो संसार में आने वाले थे वो यही है भविश्य वक्ता का क्या मतलब है जो हमारा भविश्य बता सकता है ये किसके बारे में बात हो रही है मैंने जैसे पहले बताया आज से 2000 साल पहले मद्यपूर्व में ये घटना हुई थी मद्यपूर्व के जो लोग थे उनको प्रभु ने प्रभु ईश्यू के आगमन से 4000 साल पहले ये बात बता दी थी कि एक मुक्तिदाता आएंगे बे मुक्तिदाता इस संसार के सरजनहार भी है, पालनहार भी है तारनहार भी है राजाओं के राजा भी है, प्रभू के प्रभू भी है और भविश्य वक्ताओं के भविशे वक्ता भी है इसलिए उन्हें ने कहा कि ये वही है जिनके बारे में प्रभू के वचन में पिछले 4000 साल से कहा गया है प्रिये भाईयों और बेहनों आप मेंसे कई लोग प्रभू के वचन को हाथ में लेके बैठी हुए है जिनके पास प्रभू का वच प्रभु के वच्चन में प्रभु ईशु के आने से पहले इसका दो तिहाई लिख दिया गया था इस दो तिहाई में प्रभु ईशु के बारे में 333 भविश्वानिया हैं उसके अलावा मौखिक रूप से 1000 भविश्वानिया थी इन भविश्वानियों में कहा गया था कि मुक्तिदाता आने वाले हैं तो जब प्रभु ने ये अत्मुक कारी दिखाया तो उनको कुछ नहीं बताना पड़ा प्रभू को ये नहीं कहना पड़ा कि देखो मैं मुक्तिदाता हूँ प्रभू को ये नहीं कहना पड़ा कि मैं सरजनहार हूँ, पालनहार हूँ, तारनहार हूँ प्रभू ने अपने उस कर्म के द्वारा उन लोगों के सामने प्रमानित किया कि प्रभू मुक्तिदाता है, सरजनहार है, पालनहार है, तारेंडहार है और उन्होंने प्रभू पर विश्वास किया क्या विश्वास किया? ये भी जानना जरूरी है वो उन्होंने जो विश्वास किया उसके बारे में इसी पुस्तक के कई अध्यायों में बताया गया है जिसमें से एक भाग आज मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो इसी पुस्तक के तीसरे अध्याय के सोलह हुए शलोक में या सोलह हुए पद में हम देखते हैं ये एक ऐसा पद है ये ऐसा शलोक है जो इसके पहले कई बार में आप लोगों के सामने रख चुका हूँ इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि दुनिया की हजारों भाषाओं में इसका अनुवाद हो चुका है मैंने अपने जीवन में इसको कम से कम पांच भाषाओं में याद किया था कम से कम ये इतना फेमस इतना पॉपिलर है यहां हम देखते हैं युहना के तीन सोला में संसार के स्रिष्टा पर्मेश्वर ने इस संसार से इतना प्रेम किया कि उन्होंने अपने एक लोते पुत्र प्रभु येश्व को इस संसार के लिए दे दिया इस संसार में भेज दिया जिससे कि जो भी व्यक्ति उस प्रभु पर विश्वास करे वो नाश्ट ना हो बलकि शाश्वत जीवन पाए प्रभु इस संसार में चेल्या बनाने के लिए नहीं आये थे उन्हेंने कुछ चेले ले जरूर लिये थे लेकिन प्रभु का उदेश ये था कि ये चेले जाकर बाकी लोगों को आत्मिक शिष्य बनाए ना कि जिस तरह से चेले चपाटे हम संसार में देखते हैं प्रभु इस संसार में इसलिए आये थे कि संसार में सब के लिए उद्धार का रास्ता खोल दें जिससे कि दुनिया में हर व्यक्ति मुक्ती पा सके ये है मैंने ये जो पढ़ा इसका मतलब मनिश के स्रिष्टा ने इस संसार से इतना प्रेम किया कि उन्हें ने अपने एक लोते पुत्र प्रभु इशु को इस संसार के लिए दे दिया जिससे कि जो कोई उस प्रभु पर विश्वास करे वो जीवन में नश्ट ना हो बलकि शाश्वत जीवन पाई शाश्वत मींस जो कभी न समाप्त हो यहाँ दो तीन बाते मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ हम इस बात को जानते हैं कि जो भी संसार में आया उसको जाना पड़ेगा आज मेरे सामने प्रभु की उपस्तिती में जितने भाई बहन एकत्रित हुए हैं उनसे मेरा एक प्रश्ण है बही मैं तो 65 साल का हो गया अब यदि स्वास्थ ने साथ दिया तो 20-25 साल और शायद यहां रहूँगा 20-25 साल इस तरह से संदेश दे सकूँगा यह मैं नहीं कहता है हो सकता है 5-6 साल में यहां मुझे जबरदस्ती हटा दिया जाए क्योंकि खड़े होकर बात करूं तो उल्टा सीधा बोलने लगूं क्योंकि उमर के साथ ऐसा होता है और जब ऐसा होता है तो हमको मालूम है कि उसको पार्सल करने का समय आ गया है तो मेरे लिए तो ज़्यादा से ज़्यादा 20-30 साल बचे हैं लेकिन मुझसे जबान बहुत सारे लोग आज इस सभा में बैठे हैं उनसे मेरे एक प्रशन है मेरी प्रिये बेहन मेरे प्रिये भाई आप में से ऐसा कोई व्यक्ति है क्या जिसको इस बात के गारेंटी है कि वो सदा सरवदा इस संसार में रहेगा है क्या यहां कोई जिस नहीं है आरे बाप रहे आप सब लोग ने बहुत जल्दी हदियार डाल दिये यहां किसी को इस बात की गारंटी नहीं है कि वो सदा सरवदा अच्छा ठीक है सदा सरवदा छोड़ें यहां ऐसा कोई है क्या जिसको इस बात की गारंटी है कि कम से कम एक सहस्तर वर्षय तक संसार में रहे कोई है क्या नहीं है अच्छा ठीक है आज इस सभाम में ऐसा कोई है क्या जो ये कह सके कि मैं अभी तो सो साल और जी हूंगा असंभव बात है दुनिया में सबसे ज़्यादा जिसकी उमर है वो मैयो पिछले दिनों गुजर गई 120 साल की थी उससे ज़्यादा कोई नहीं जी पाता है तो एक बात की तो ग्यारंटी है जो भी इस संसार में आया है उसको जाना पड़ेगा वो श्लोक जो मैं हमेशा सनाय करता हूं आया है सो जाएगा राजा हो रंक हो फकीर हो मतलब चाहे राजा हो या विकारी हो जा जिसने सब त्याग दिया उसको जाना ही पड़ेगा कोई व्यक्ती नहीं है जो नहीं जाएगा अब सवाल यह है कहां जाएंगे यह है जिसके बारे में प्रभु का वचन कहता है कि वो नश्ट ना हो बलकि उसको शाश्वत जीवन मिले इसका क्या मतलब है देखिए मनिश्य बहुत सारी बातें अपने आप जानता है हम में से हर विक्ती इस बात को अपने आप जानता है कि संसार को छोड़ कर जब हम चले जाएंगे तब हम या तो सनातन प्रभु की उपस्तिती में जाएंगे या सदा सरवदा प्रभु से दूर उस शाश्वत अंदकार में जाएंगे जहां सर्व रोना और पीटना होगा प्रभु का वचन क्या कहता है प्रभु येश्व संसार में इसलिए आए कि उनके द्वारा हम उस शाश्वत नरक में न जाके शाश्वत स्वर्ग में जा सकें आज संधिया को प्रभु का वचन जो भाई और बहन सुन रहे हैं उन सब से मेरी आचना है मेरी बिंती है मेरे प्रीए भाई आज प्रभु ने अपने वचन से आपको मुक्ती के बारे में बताया उद्धार के बारे में बताया उसकी उपेक्षा ना करें मैंने जो घटना आपको पढ़के सुनाई उस घटना में प्रभु ईशु ने इस बाग को प्रमानित किया कि वे संसार के सिर्जनहार, पालनहार और तारनहार है और जब प्रभु ने ये करके दिखाया तो बहुत सारे लोगों ने प्रभु पर विश्वास किया उस घटना को मैंने आज आपके सामनी इसलिए रखा कि उसके आधार पर हम प्रभु के वचन के आधार पर इस बात को समझें कि प्रभु इस संसार में मुझे और आपको एक नया जीवन देने के लिए पधारे थे सर्जनहार इस संसार में तारनहार या मुक्ति दाता के रूप में पधारे जिससे कि मुझे और आपको मुक्ति दे सकें आज संधिया को इस सभा में जितने लोग एकत्रित हुए हैं इन में से यदि मैं हाथ उठाने को बोलू तो आगे से लेकर पीछे तक कई लोग यदि मैं उनसे पूछू मेरे प्रिये भाई, मेरे प्रिये बहन यदि आपको इस बात का निश्चे है कि आपने प्रभू पर विश्वास करके मुक्ति पाई है तो जरा हाथ उठाईए तो इन में से कई लोग हाथ उठाएंगे बहुत सारे लोग हाथ उठाएंगे प्रार्थना के लिए जो भाई आगे आए थे एनॉंस्मेंट के लिए जो भाई आगे आए थे ये बच्चे जो यहाँ पर खड़े होकर संगीत उपकरंट बजा रहे थे ये भाई लोग जो यहाँ पर खड़े होकर आपके सामने गाना गा रहे थे ये सब आपके सामने क्यों आये अपनी योगिता दिखाने के लिए क्या नहीं अपनी योग्यता का उपयोग करने के लिए जिससे कि वे लोग आत्मिक रूप से आपकी सेवा कर सकें कैसी सेवा? काने के द्वारा आपके दिलों में एक उमंग भर सकें एक आशा भर सकें जिसके बाद आप प्रभु के वच्चन से प्रभु जो मुक्ती प्रदान करते हैं उसके बारे में सुन सकें खुले दिमाग के साथ और सुनकर प्रभु को मुक्ती दाता के रूप में ग्रहंट कर सकें आज से बहुत साल पहले मैंने इस बात को पहचाना कि मैं एक पापी हूँ मुझे में कोई अच्छी बात नहीं है दो चार अच्छे काम मैं जो करता हूँ उसके आधार पर मैं अच्छा नहीं बन सकता क्योंकि मेरी जिवन में बाकी सब बुरा ही बुरा है मैं एक पापी हूँ मैंने इस बात को समझा कि मैं पापी था प्रभू से दूर था मैंने इस बात को भी समझा कि प्रभू इश्वी संसार में मेरे पापों की सजा भुगतने के लिए आये थे उसी ठंड मैंने गुटने टेक कर प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में गरंड किया तब से मेरे जीवन में एक नई आशा है, एक नई उमीद है, एक नई खुशी है, एक नई शांती है और एक नया confidence हियाव है कि जब मैं इस संसार को छोड़ जाओंगा, आया है सो जाएगा, मैं आया मैं जाओंगा, लेकिन जब मैं जाओंगा तो शाश्वत अंदकार में नही शाश्वत जोती में प्रभू के साथ रहूंगा, ऐसे कई भाई बहन यहाँ है, जिनके जीवन में अनुभो हुआ है, इसलिए आज इस सभा में जो बैठे हुए हैं, उन भाईयों से मेरा अनुरोध है, कि जिसको भी इस बात का यकीन नहीं है, जिनको इस नई जीवन का अ बताऊंगा, यदि आपको लगता है, अरे बापरे, ऐसे बुजुर के पास जाके मैं जवान कैसे बात कर सकूँ, कोई बात नहीं है, मुझसे उमर में छोटे यहाँ कई भाई लोग हैं, आपको यदि उन से बात करने में ज्यादा confidence मालूम होता है, तो ये उन भाई लोगो से बात कीजिए, वो आपको ये सारी बातें बहुती साफ साफ बताएंगे, समझाएंगे, जिससे के आप इस मुक्ति को पास सकें